Hello friends, BSc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट welcome है। My name is ashish giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 3rd year Zoology का फर्स्ट सेमेस्टर है कॉर्डेटा। और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जामिनेशन पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा BSc 2nd year Chordata के नाम से। आप वहां पर जा करके उन प्लेलिस्ट के अंदर सभी वीडियोस को चेक कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे स्नेक का पार्ट थर्ड। इससे पहले हम स्नेक के दो पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने डिस्कस किया था ओफिडिया के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में, यानी स्नेक के जनरल कैरेक्टर्स को हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। सेकेंड पार्ट में हमने डिस्कस किया था इंडिया में पाए जाने वाले poisonous and Nonpoisonous snake के बारे में। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे difference between poisonous and Nonpoisonous snake. Most important topic है जिसने हम, जिसमें हम देखेंगे स्नेक के मॉर्फोलॉजी के बेस पर, स्नेक की मॉर्फोलॉजी को देखकर हम पहचानने की कोशिश करेंगे, ये आइडेंटिफाई करेंगे कि स्नेक कौन सा Poisonous होता है, कौन सा Nonpoisonous होता है। कैसे आप पहचानेंगे किसी भी स्नेक को देख करके कि वो Poisonous है या Nonpoisonous है। Poisonous snake को हम विनमस स्नेक भी कहते हैं, जिन, जो कि जहरीले होते हैं, जिनमें पॉइजन ग्लैंड प्रेजेंट रहता है। और Nonpoisonous snake जो होता है उसे हम नॉन विनमस स्नेक भी कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये जो आप डायग्राम्स देख रहे हैं, इसी डायग्राम की हेल्प से समझेंगे। अगर एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए तो ये पांच नंबर में पूरा ये डायग्राम आता है। आप इसको पूरी अच्छी तरह से इस डायग्राम की प्रैक्टिस करेंगे और ये डायग्राम के बेस पर ही आपको एग्जाम पेपर में समझाना है। जैसा मैंने डायग्राम बनाया है उसी तरह का आपको डायग्राम एग्जाम पेपर में बनाना होगा। उसके बाद कई बार क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन जो होता है ये जॉइंटली पूछा जाता है, यानी स्नेक के Poisonous और Nonpoisonous snake में डिफरेंशिएशन क्या होता है। इसके साथ साथ एक टॉपिक और पूछा जाता है स्नेक का बाइटिंग मैकेनिज्म या बाइटिंग अपरेटस, वो हम किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, उसके ऊपर हम पार्ट फोर बनाएंगे। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे difference between poisonous and Nonpoisonous snake. यहाँ पर तो मैं आपको बता दूंगा, बट प्रैक्टिकली आप कोशिश मत करना कि किसी स्नेक को देख करके आप पहचानने की कोशिश कर रहे हैं क्या इसमें लॉरियल पिट प्रेजेंट है या नहीं है, क्योंकि आपको स्नेक बिल्कुल भी ये मौका नहीं देगा कि आ भाई पहचान मुझे कि मैं जहरीला हूं या नहीं जहरीला हूं, देख ले कि मेरे थर्ड सुप्रा लेबियल में, मेरी थर्ड सुप्रा लेबियल में जो स्केल्स प्रेजेंट है वो बड़ा है, लार्ज है या छोटा है, देख मेरे फैंग्स प्रेजेंट है या नहीं है, या फिर मेरे जो टीथ है वो होमोडोंट है या उसमें फैंग्स प्रेजेंट है। ये इस तरह से बिल्कुल भी स्नेक आपको मौका नहीं देगा, इसलिए प्रैक्टिकली कोशिश मत करना, स्नेक जहां भी दिखाई दे वहां से निकल लेना, क्योंकि सांप बड़े जहरीले।
तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए difference between poisonous and Nonpoisonous snake. दोस्तों पिछली दो वीडियोस के अंदर हम डिस्कस कर चुके हैं ओफिडिया के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में, यानी स्नेक के जनरल कैरेक्टर्स को हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। उसके बाद हमने डिस्कस किया इंडिया में पाए जाने वाले poisonous and Nonpoisonous snake के बारे में। आज की इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे difference between poisonous and Nonpoisonous snake, यानी जहरीले सांपों को आप कैसे पहचानोगे और जो जहरीले नहीं हैं उनको आप कैसे पहचानोगे। Poisonous snake को विनमस स्नेक भी कहा जाता है।
Nonpoisonous snake को नॉन विनमस स्नेक भी कहा जाता है। दोस्तों ध्यान रखना, अगर एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए, साढ़े सात नंबर में अगर पूछा जा रहा है, तो अगर आपने ये पूरा डायग्राम आपने बना दिया है तो पाँच नंबर आपके सिर्फ और सिर्फ इस डायग्राम के फिक्स हो जाएंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम है जो आप देख रहे हैं। एग्जाम पेपर में आपको यही डायग्राम बनाना है और मैंने भी कोशिश की है कि एक अच्छा डायग्राम आपके सामने रिप्रेजेंट किया जाए ताकि आप भी एग्जाम पेपर में अच्छा डायग्राम बना पाएँ। और इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम में पॉइंट जो आपको शो करना है, शो करना ही करना है, वो मैं आपको बता दूंगा इस डायग्राम को एक्सप्लेनेशन के साथ। और ध्यान रखना, पाँच नंबर में पूरा का पूरा ये डायग्राम आता है, ठीक है। एग्जाम पेपर में अगर साढ़े सात नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन है तो पाँच नंबर में डायग्राम आएगा, ढाई नंबर में एक्सप्लेनेशन। एग्जामिनर डायग्राम के ही देखते ही आपको पाँच नंबर फिक्स कर देगा। तो स्पेशली ध्यान देना कि डायग्राम आप अच्छे से रिप्रेजेंट कर सकें। आज की इस वीडियो के अंदर हम पढ़ रहे हैं poisonous and non poisonous snake को, यानी स्नेक की मॉर्फोलॉजी के बेस पर, यानी उसको मॉर्फोलॉजिकली देखेंगे कि किस तरह से कौन सा Poisonous है कौन सा Nonpoisonous है। इंडिया में Poisonous snake की लगभग 69 स्पीसीज पाई जाती हैं, जिनमें से 29 समुद्री स्नेक होते हैं, यानी मैराइन वाटर में पाए जाते हैं, और लगभग 40 स्पीसीज ऐसी होती हैं जो कि टेरेस्ट्रियल होती हैं, यानी लैंड पर पाए जाते हैं, धरती पर चलने वाले, रेंगने वाले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं poisonous and non poisonous snake के बारे में। अभी मैं थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन भी कवर करूंगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर समझना है अच्छी तरीके से जो भी मैं समझा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले poisonous and non poisonous. Poisonous snake क्या होते हैं? जिनमें पॉइजन हो, यानी जहर हो, जहरीले सांप। दोस्तों वैसे तो लगभग सभी सांप जहरीले होते हैं, क्योंकि इनकी लार ग्रंथियों में इतना पॉइजन होता है कि वो अपने शिकार को मार सकें। लेकिन इनमें से कुछ सांप, कुछ स्नेक ऐसे होते हैं जिनके काटने से ह्यूमन बॉडी पर कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता, तो उनको कहा जाता है Nonpoisonous snake, ठीक है। और कुछ ऐसे होते हैं जिनकी वजह से इंसान 30 मिनट में मर जाता है, जैसे फॉर एग्जांपल ब्लैक माम्बा, लगभग 99% केस में इंसान की मृत्यु हुई है ब्लैक माम्बा के काटने से। उसके बाद कुछ ऐसे भी स्नेक हैं जिनके काटने से दो घंटे में मृत्यु होती है। कुछ ऐसे भी स्नेक हैं जिनके काटने के बाद छः घंटे में मृत्यु होती है इंसान की। यानी कि डिफरेंट टॉक्सिसिटी के साथ, टॉक्सिसिटी के बेस पर इंसान की मृत्यु होती है। तो यहाँ पर मैं जो आपको बता रहा हूँ, किसी का टॉक्सिक, टॉक्सिक इफेक्ट कुछ ज़्यादा है, किसी का कम है, उसी बेस पर आज मैं आप, आपको समझा रहा हूँ मॉर्फोलॉजिकली कि कितने स्नेक जो होते हैं वो जहरीले हैं, कितने जहरीले नहीं हैं, कैसे आप पहचान सकते हैं। वैसे तो अगर सिंपली अगर किसी सांप को बाइट, कोई स्नेक किसी ह्यूमन को बाइट कर ले तो आप कैसे पहचानेंगे? दो फैंग्स, फैंग्स होते हैं जो कि एक बाइटिंग अपरेटस होता है, ये मैक्सिलरी टीथ होता है, ठीक है। मैक्सिलरी टीथ जो होते हैं वो रूपांतरित हो जाते हैं फैंग्स में, मॉडिफाई हो जाते हैं फैंग्स में स्नेक के अंदर, जहरीले स्नेक के अंदर। उन, उन दो दांतों का निशान आपको दिखाई देगा। अगर जहरीला सांप काटेगा तो दो दांत या एक दांत आपको दिखाई देंगे। अगर कोई ऐसा सांप काटेगा जो जहरीला नहीं है, Nonpoisonous snake बाइट करता है, तो उसमें सभी के सभी आपको चारों तरफ होमोडोंट, यानी कि सभी के सभी दांतों के निशान जो है वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा दिखाई देंगे, ठीक है, इक्वल दिखाई देंगे। लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे कोई Poisonous snake बाइट कर लेता है तो उसमें दो दांतों के निशान आपको दिखाई पड़ते हैं।
काटे गए स्थान पर एक सीरम निकलने लगता है, रेड कलर का लिक्विड निकलना स्टार्ट हो जाएगा, उसके आसपास स्वेलिंग हो जाएगी, यानी कि सूजन आ जाएगी, जिससे आप पहचान सकते हैं कि जिस सांप ने भी काटा है वो जहरीला था। अब हम बात कर रहे हैं, चलिए यहाँ पर आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्टली बात करते हैं कैसे आप पहचानेंगे। दोस्तों यहाँ पर तीन ऐसे पॉइंट है जिसको आपको इंक्लूड करना है। सबसे पहला पॉइंट जिसके बेस पर आप poisonous and non poisonous snake को डिफाइन करेंगे वो नंबर फर्स्ट है टेल, यानी कि पूंछ। नंबर सेकंड होगा वेंट्रल स्केल्स, ठीक है। नंबर थर्ड होगा हेड। तो सबसे पहले आइए देखते हैं टेल के रेस्पेक्ट में poisonous and non poisonous snake का डिफ्रेंसिएशन। दोस्तों जितने भी इस सांपों की जो पूंछ होगी अगर वो लेटरली कंप्रेस्ड है, लेटरली कंप्रेस्ड यानी फ्लैट है, ठीक है, आप साइड से देखेंगे लेटरल साइड में तो वो अंदर से दबा हुआ रहेगा, कंप्रेस्ड रहेगा, तो आप उसे कहेंगे कि वो जो स्नेक है वो पूरी तरीके से आप हंड्रेड परसेंट श्योर होकर कह सकते हैं कि वो Poisonous snake है। जैसा कि आप यहाँ पर ये डायग्राम से शो कर सकते हैं एग्जाम पेपर में भी और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं। ये लेटरली कंप्रेस्ड टेल आपको दिखाई पड़ रही है, थोड़ी मोटी सी आपको दिखाई देगी, ठीक है, और यहाँ पर एक फ्लैट भी आपको दिखाई देगी, फ्लैट टेल होती है। और इसका, इसका एग्जाम्पल है सी स्नेक। जितने भी समुद्री सांप होते हैं उनमें जैसे फॉर एग्जांपल हाइड्रोफिस, उसमें आपको इसी तरह से टेल आपको दिखाई पड़ेगी। तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर, श्योर होकर कह सकते हैं कि ये Poisonous snake है, यानी जहरीला सांप है। अगर आपको पूंछ सिलिंड्रिकल दिखाई पड़ रही है, यानी सबसे पहले एकदम मोटी मोटाई से लेकर के लास्ट में आते आते बहुत पतली हो रही है, जैसे कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं, तो अगर आपको इस तरह की पूंछ या टेल दिखाई पड़े स्नेक की तो आप समझ जाना कि ये Poisonous हो भी सकता है और नहीं भी। यानी कि आप यहाँ पर हंड्रेड परसेंट श्योर होकर नहीं कह सकते कि ये Poisonous है, जहरीला सांप है या जहरीला नहीं है, आप ये यहाँ पर श्योर नहीं है। तो अब आप क्या करेंगे, अब आप देखेंगे उसके वेंट्रल स्केल्स, ठीक है। जैसे ये मेरा हाथ आप देख रहे हैं, ये जो हाथ, ये जो भाग आपको दिखाई दे रहा है आगे वाला, ये कहेगा, ये कहलाएगा वेंट्रल साइड, ये कहलाएगा डोर्सल साइड। ठीक इसी प्रकार से अगर आप स्नेक को उल्टा कर देंगे, जैसे इस साइड में कर देंगे, उसके वेंट्रल साइड में देखेंगे, देखिए इसने स्केल्स तो लगभग सभी सांपों में आपको दिखाई देंगे। रेप्टाइल्स का एक मेन कैरेक्टर होता है, इसमें इनकी बॉडी पर स्केल्स पाए जाते हैं। तो दोस्तों इनके वेंट्रल स्केल्स जो आपको दिखाई देंगे, अब हम यहाँ पर आ जाते हैं। अगर आपको वेंट्रल स्केल्स पर सभी के सभी जो स्केल्स यूनिफॉर्म दिखाई दे रहे हैं, यानी कि बिल्कुल समान साइज में, इक्वल साइज में आपको यूनिफॉर्म स्मॉल स्केल्स दिखाई दे रहे हैं उनकी बेली पर, यानी वेंट्रल स्केल्स आपको दिखाई पड़ रहे हैं, तो उसको आप क्या कहेंगे, Nonpoisonous, ठीक है। वेंट्रल साइड जो होता है वो बेली कहलाता है। तो अगर बेली पर स्मॉल छोटे छोटे स्केल्स आपको दिखाई पड़ रहे हैं, यूनिफॉर्म है यानी कि समान साइज के हैं, तो आप क्या कहेंगे कि वो एक Nonpoisonous snake है, यानी आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो चुके हैं यहाँ पर कि वो जो स्नेक है वो जहरीला नहीं है। अगर आपको वेंट्रल स्केल्स यानी कि बीच में आपको ऐसा दिखाई दे रहा है कि बीच में तो लार्ज है, यानी मिड वाला जो पोर्शन है, मिड वेंट्रल स्केल्स जो है वो लार्ज है, बड़ा है, लेकिन किनारे किनारे पर आपको स्मॉल स्मॉल स्केल्स भी आपको दिखाई पड़ रहे हैं, तो यानी कि लार्ज स्केल तो है but not cover the entire surface, उसके सरफेस को यानी वेंट्रल सरफेस को पूरी तरह से कवर नहीं कर रहा है, तो इस कंडीशन में भी आप तुरंत समझ जाना कि वो Nonpoisonous snake है। उसके बाद नंबर थर्ड, लार्ज स्केल्स है। यहाँ पर आपने देखा कि बिल्कुल छोटे छोटे स्केल्स हैं, आपने तुरंत समझ लिया कि नॉन Poisonous है। आपने देखा यहाँ पर मिड में जो है नो, मिड में जो है लार्ज स्केल्स है, बट किनारे किनारे पर स्मॉल स्केल्स है, तो आप तुरंत कंफर्म हो जाएंगे यहाँ पर कि नो, ये भी नॉन Poisonous snake है। तब क्या करेंगे जब यहाँ पर आपको बड़े बड़े स्केल्स दिखाई देंगे पूरी वेंट्रल सरफेस पर, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इस डायग्राम में रिप्रेजेंट हुआ है कि लार्ज लार्ज स्केल्स हैं और पूरी एंटायर सरफेस को कवर किए हुए हैं। अब यहाँ पर आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं हो सकते कि ये स्नेक जहरीला है या जहरीला नहीं है, Poisonous है या नॉन Poisonous है, विनमस है या नॉन विनमस है, आप कैसे पता करेंगे। अब अब थर्ड नंबर पर आप इंक्लूड करेंगे हेड, यानी अब आप स्नेक का हेड देखेंगे, सर देखेंगे, हेड, हेड वाला रीजन देखेंगे। तो हेड के रीजन में आपको क्या-क्या दिखाई पड़ेगा वो मैं आपको बता देता हूं। इस डायग्राम को ध्यान से देखिए दोस्तों। अगर आपको उसके हेड एकदम ट्राई एंगुलर दिखाई पड़ रहा है, आपने देखा होगा रसल वाइपर, जितने भी वाइपर्स हैं ट्राई एंगुलर हेड दिखाई पड़ेगा। वाइपर्स काफ़ी जहरीले सांप होते हैं, इनकी वजह से इंडिया में लगभग दस बारह हज़ार लोगों की हर साल मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पर आप जो देख रहे हैं एकदम ट्राई एंगुलर हेड है और इसके हेड पर बिल्कुल स्मॉल स्मॉल स्केल्स दिखाई पड़ रहे हैं, सभी के सभी स्केल्स यहाँ पर स्मॉल स्मॉल है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। स्मॉल सिफेलिक स्केल्स और ट्राई एंगुलर हेड, ये नॉस्ट्रिल्स है, यानी नासा छिद्र, इसको इसको कहा जाता है नासा छिद्र, यानी नाक की छेद, नॉस्ट्रिल्स। और ये है हेड, ठीक है, और ये आंखें हैं यानी कि आईज, और ये है ये, यानी कि आप समझ जाना अगर छोटे छोटे स्केल्स आपको दिखाई दे रहे हैं और ट्राई एंगुलर हेड है तो समझ जाना कि स्नेक जो है वो Poisonous है, यानी जहरीला सांप है। और ये पिटलेस वाइपर होगा, क्योंकि यहाँ पर बीच में आंख और नाक इन दोनों के बीच लोरियल पिट प्रेजेंट रहता है। अगर वो एब्सेंट है तो आप तुरंत समझ जाना कि ये पिटलेस वाइपर है, यानी इसमें पिट एब्सेंट है। अब वहीं पर आपको स्केल्स छोटे-छोटे की जगह यहाँ पर आपको बड़े-बड़े स्केल्स दिखाई पड़ रहे हैं, ट्राई एंगुलर हेड है। ध्यान रखना, एक बार फिर से मैं रिपीट करता हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो, और मैं थोड़ा-थोड़ा आराम से बोलने की कोशिश करता हूं ताकि आप अच्छे से समझ जाएं। दोस्तों हमने हेड के रेस्पेक्ट में सबसे मेन बात सबसे पहले क्या देखना है, सबसे पहला पॉइंट क्या देखना है कि हेड ट्राई एंगुलर है या नहीं है। अगर ट्राई एंगुलर हेड है तो ये पहली निशानी है कि हाँ वो जहरीला हो सकता है। आपने देखा स्मॉल स्मॉल स्केल्स भी प्रेजेंट है, आप तुरंत समझ जाना कि वो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म होकर के कि भाई ये जो सांप है ये, ये जो है जहरीला है और पिटलेस वाइपर है, क्योंकि लोरियल पिट इसमें एब्सेंट है, बाकी ट्राई एंगुलर हेड है। अब आपने देखा दूसरे डायग्राम के अंदर इसका जो सर है यानी कि हेड है वो ट्राई एंगुलर तो है, लेकिन यहाँ पर जो है इस स्केल्स जो है वो बड़े-बड़े दिखाई पड़ रहे हैं, जबकि यहाँ पर छोटे-छोटे हैं। तो अब आप क्या करेंगे, तो अब आप देखेंगे आंख और नाक इन दोनों के बीच लोरियल पिट यानी एक गड्ढा प्रेजेंट होता है, एक गड्ढे की तरह दिखाई देगा आंख और नाक के बीच, जिसे कहा जाता है लोरियल पिट। और ये थर्मोरिसेप्टर होता है, यानी कि ये आसपास के टेम्परेचर को डिटेक्ट कर सकता है, अपने शिकार की गंध को महसूस कर सकता है। मतलब इसका कई सारे फंक्शन हैं जिससे पहचान सकता है, थर्मोरिसेप्टर होता है, यानी आसपास का टेम्परेचर कैसा है। तो दोस्तों अगर ये लोरियल पिट प्रेजेंट है तुरंत समझ जाना सांप जहरीला है, और ये पिट वाइपर है, ठीक है, क्योंकि जिसमें पिट पाया जाता है, लोरियल पिट पाया जाता है, ठीक है। ये जो आप व्यू देख रहे हैं ये हेड का, हेड इनसाइड व्यू, और ये Poisonous है, ये आंखें हैं, ये नोस्ट्रिल्स हैं यानी नासा छिद्र है, और ये पिट वाइपर इसका एग्जाम्पल है। अब आप यहाँ पर नंबर थर्ड डायग्राम देखेंगे। अब यहाँ पर हमने इन ये दोनों कंडीशन अगर आपकी फेल हो जाएं तब क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, वो चीज़ आप यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर आपने देखा ट्राई एंगुलर हेड है, चलिए ठीक है। आपने देखा यहाँ पर बड़े-बड़े स्केल्स भी पाए जा रहे हैं, ये भी बात सही है। लेकिन अब यहाँ पर लोरियल पिट, पिट अब्सेंट है। अब आप क्या करेंगे, अब आप कैसे पहचानेंगे कि सांप जहरीला है या नहीं है? तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब आपको हेड में इसके वेंट्रल और डोर्सल दोनों साइड में आपको देख, आप देखेंगे, क्योंकि इसमें इस, इसमें जो है कोबरा स्नेक आ जाता है और कोरल स्नेक आ जाता है और भी कई सारे स्नेक हैं जो आ जाते हैं इसी की कैटेगरी में। अब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि सांप स्नेक जो स्नेक है वो जहरीला हो भी सकता है और नहीं भी। अगर ये कंडीशन आ जाए कि भाई स्केल्स जो हैं वो बड़े-बड़े दिखाई पड़ रहे हैं, ट्राइंगुलर हेड है, लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन ये आ रही है कि इसमें लोरियल पिट अब्सेंट है, तो इस कंडीशन में आप कहेंगे स्नेक Poisonous हो भी सकता है और नहीं भी। अब यहाँ पर इस डायग्राम पर आ जाइए। इस डायग्राम में आप ध्यान से आपको ये देखना है कि ये है नंबर फर्स्ट। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आपको मेन जो चीज़ समझानी है वो ये कि ये जो ऊपर वाला जबड़ा होता है यानी अपर जोज, इसको कहा जाता है इंफ्रा यानी सॉरी सुप्रा लेबियल। इसको ऊपर वाला जो जबड़ा होगा उसको बोलेंगे सुप्रा लेबियल। और उस पर जो यहाँ पर स्केल्स प्रेजेंट होंगे तो हम कहे, क्या कहेंगे, सुप्रा लेबियल स्केल्स। नीचे वाला जो लोअर जबड़ा होता है उसको कहते हैं हम इंफ्रा, ठीक है। तो सुप्रा और इंफ्रा इन दोनों में है, सुप्रा और सुप्रालेबियल और इंफ्रालेबियल, इन दोनों में हमें इसे डिवाइड करना है। तो ऊपरी वाला जो जबड़ा होगा वो सुप्रालेबियल और उस पर जो स्केल्स होंगे उसे हम क्या कहेंगे, सुप्रालेबियल स्केल्स। और निचली वाले जबड़े पर जो स्केल्स प्रेजेंट होंगे उसे कहेंगे हम इंफ्रालेबियल स्केल्स। I hope अब आपका क्लियर हो गया हो। तो अगर ऊपरी वाले जबड़े में नंबर तीसरे नंबर पर जो आपको दिखाई दे रहा है स्केल्स, अगर वो लार्ज है, ठीक है, ये तो है number first scale, number second labial scales, number third supralabial scales जो कि लार्ज है। थर्ड सुप्रालेबियल स्केल्स जो होता है वो लार्ज होगा, बड़ा होगा, तो आप समझ जाना कि स्नेक जो है Poisonous है और इसका एग्जाम्पल है कोबरा, नाजा नाजा, ठीक है। और कोबरा की और भी कई सारी चीजें हैं जो मैं मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो के अंदर कि इनमें चश्मे के जैसा एक स्पेक्टिकल निशान होता है जिसकी हेल्प से आप तुरंत पहचान जाएंगे यार ये तो कोबरा है, ठीक है। नंबर सेकंड आ जाते हैं। अब यहाँ पर ये जो स्नेक आपको दिखाई दे रहा है, ये जो डायग्राम है, ये समझ लीजिए मैंने अपने हाथ को उल्टा कर दिया, ये मेरा हाथ सीधा है यानी स्नेक का मुंह सीधा है, अब मैंने इसको उल्टा कर दिया, यानी लोअर जोस हम देखना चाहते हैं, नीचे वाला जो जबड़ा है स्नेक का उसमें चौथे नंबर पर आप जो देख रहे हैं ये देखिए, यानी कि अब हम क्या कर रहे हैं, फोर्थ इंफ्रालेबियल स्केल्स देख रहे हैं। अगर वो लार्जेस्ट है तो तुरंत समझ जाना स्नेक Poisonous है। और ये है स्नेक का वेंट्रल व्यू, यानी देखिए ये तो डोर्सल मान लीजिए, यानी सीधा है स्नेक का मुंह और ये वेंट्रल हो जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये वेंट्रल व्यू है और इसमें चौथे नंबर पर ये तो first, second, third, fourth, fourth infralabial scales अगर लार्जेस्ट है तो समझ जाना ये जो है जहरीला सांप है। और ऐसा देखने को मिलता है करेत, करेत स्नेक जितने होते हैं ये 5000 लगभग इंडिया में 5000 लोगों की हर साल मृत्यु होती है करेत स्नेक की वजह से, ठीक है। तो दोस्तों और भी कई सारे तरीके हैं करेत स्नेक के पहचानने के, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप इनकी बॉडी पर देखेंगे, ये जो आप देख रहे हैं ये hexagonal mid dorsal vertebral scales present रहता है। बीच बीच में आप जो देख रहे हैं हेक्सागोनल, इस तरह से एक mid dorsal hexagonal scales present रहते हैं। Body in dorsal view of karait, karait body की डोर्सल व्यू आपको दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। और इसकी डोर्सल व्यू में आपको हेक्सागोनल, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, हेक्सागोनल और मिड डोर्सल यानी बीच में आपको दिखाई देगा, मिड में डोर्सल वर्टिब्रल स्केल्स प्रेजेंट रहते हैं। तो ये है तरीका सांपों को पहचानने का। और डायग्राम आपके एग्जामिनेशन पेपर या नोट्स में भी इसी तरह से, बुक्स में भी इसी तरह से डायग्राम शो किया हुआ है। वो इस, यही शो किया गया है कि आपको तीन लेवल पर थ्री पॉइंट ऑफ व्यू से आपको स्नेक को, स्नेक की मॉर्फोलॉजी के बेस पर आपको पहचानना है कि स्नेक जहरीला है, Poisonous है या Nonpoisonous है। तो सिंपली एक बार फटाफट फिर से मैं रिवाइज, रिवाइज कर देता हूं ताकि आपका जो टॉपिक है वो थोड़ा मजबूत हो जाए। रिवाइज करने से कोई भी टॉपिक मजबूती होता है। तो सिंपली सबसे पहले हमें टेल देखना है। अगर टेल पूरी तरीके से लेटरली कंप्रेस्ड है तो तुरंत समझ लेना Poisonous snake है। अगर वहां पर आपको सिलेंड्रिकल दिखाई पड़ रहा है तो यहाँ पर आप 100% श्योर होकर नहीं कह सकते कि वो स्नेक Poisonous है या Nonpoisonous है। तो अब आप देखेंगे उसका वेंट्रल स्केल्स। वेंट्रल स्केल्स में अगर आपको इस तरह से स्केल्स अगर कंप्लीटली छोटे छोटे और यूनिफॉर्म स्मॉल बेली स्केल्स आपको दिखाई पड़ रहे हैं तो आप कहेंगे Nonpoisonous है। अगर आपको यहाँ पर पूरी तरीके से ये नहीं दिखाई पड़ रहा है, आपको किनारे पर स्मॉल स्केल्स दिखाई पड़ रहे हैं लेकिन बीच में मिड में आपको वेंट्रल स्केल्स बड़े बड़े दिखाई पड़ रहे हैं, तो आप यहाँ पर कहेंगे Nonpoisonous है ये भी। नंबर थर्ड, अगर आपको एंटायर सरफेस, एंटायर यहाँ पर वेंट्रल सरफेस यानी बॉडी का जो वेंट्रल सरफेस है वो पूरी तरीके से एंटायरली बड़े बड़े स्केल से घिरा हुआ है, कवर्ड है, तो उसको आप कहेंगे ये जो है Poisonous हो भी सकता है और नहीं भी। अब आप हेड के रेस्पेक्ट में देखेंगे और हेड में आपको बताया लोरियल पिट और ट्राईएंगुलर शेप। अगर हेड का ट्राईएंगुलर शेप है तो आप समझ जाना यहाँ पर ये Poisonous snake है। अगर लोरियल पिट प्रेजेंट है तो भी वहां पर ये पहचान सकते हैं कि हाँ ये वाइपर्स हो सकते हैं और पिट और पिट वाइपर्स हो सकते हैं अगर लोरियल प्रेजेंट है, लोरियल पिट प्रेजेंट है। अगर एब्सेंट है तो आप कह सकते हैं वहां पर अगर ट्राईएंगुलर शेप में है और छोटे-छोटे स्केल्स भी प्रेजेंट है तो आप कहेंगे लोरियल पिट यहाँ पर एब्सेंट है, इसका मतलब ये पिटलेस वाइपर है, जिसका एग्जाम्पल है रसेल वाइपर, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया, बड़े-बड़े स्केल्स दिखाई पड़ रहे हैं। अब आप कंफ्यूज हो जाएंगे भाई यहाँ पर लोरियल पिट भी नहीं है, बड़े-बड़े स्केल्स भी दिखाई पड़ रहे हैं, अब, अब हम क्या करें। तो अब आपको क्या करना होगा, उसके हेड को देखना होगा ध्यान से, डोर्सल और वेंट्रल व्यू देखना होगा। अब यहाँ पर जैसे फॉर एग्जांपल कोबरा में आप देखेंगे तो इसमें फोर्थ सुप्रालेबियल आप अगर स्केल्स देखेंगे तो वो लार्ज दिखाई पड़ेगा, बड़ा दिखाई पड़ेगा, जिससे आप पहचान सकते हैं कि वो जो स्नेक है वो Poisonous है, ठीक है।
और एक चीज़ और भी ध्यान रखना, आप प्रैक्टिकली आई मीन जैसे मैंने यहाँ पर आपको बता तो दिया, लेकिन क्या आप सोच सकते हैं कि स्नेक आपको मौका देगा कि भाई आजा देख मेरे पास दो दो फैंग्स हैं, मेरे जो सुप्रालेबियल में ये देखिए मेरा जो सुप्रालेबियल है वो एकदम लार्ज है, आजा मुझे पहचान। ऐसा नहीं होगा बिल्कुल भी, ध्यान रखना। वो ये नहीं अपनी पूंछ को दिखाएगा नहीं कि मेरा सिलेंड्रिकल पूंछ है, वो अगर उसको हल्का सा भी खतरा महसूस होगा आपको तुरंत बाइट कर देगा और बाइट करके भाग जाएगा, ठीक है। अगर सांप काट ले तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्टली आप, आपका जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहाँ पर जाने की ज़रूरत है। और यहीं पर लापरवाही यहीं पर होती है, कई लोग झाड़ फूक के पीछे अपनी जान गंवा देते हैं, कई लोग आपको सही समय पर इलाज नहीं मिल पाता, उसके कारण उनकी मृत्यु हो जाती है। इसको फटाफट नोट कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स हेडिंग डाल लीजिए difference between poisonous and non poisonous snake. दोस्तों अगर लॉन्ग क्वेश्चन में साढ़े सात नंबर या दस नंबर में आपसे पूछा जाए तो उस डायग्राम को बनाने के साथ साथ आपको ये थ्योरेटिकल पोर्शन भी कवर करना है। एग्जाम पेपर में इसको आपको लिखना है कि क्या डिफरेंस होते हैं Nonpoisonous snake और Poisonous snake में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर फर्स्ट कलर में। ये क्या है, ये एक पॉइंट है जिसके, जिसको आपको याद रखना है और ये उसके फैक्ट हैं जो कि आपको वहाँ पर बताना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे पहला पॉइंट है कलर। अगर हम Nonpoisonous snake के कलर की बात करें तो ये ज़्यादा चमकीले नहीं होते, ज़्यादा ब्राइटली कलर्ड के नहीं होते, यूजुअली not brightly coloured. लेकिन आपको साथ में एक्सेप्शनल केसेस भी कुछ लिखने हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप पाइथन को देखो तो वो जहरीला नहीं होता, वो सिर्फ एनिमल्स को घोंट जाता है यानी निगल जाता है। कॉमन सैंड बोआ या फिर हम एनाकोंडा की बात करें या वाट स्नेक की बात करें तो ये जहरीले तो नहीं होते, लेकिन ये थोड़े ब्राइटली कलर्ड के होते हैं। तो ये क्या है, एक्सेप्शनल केसेस, ठीक है। Nonpoisonous snake में ये एक्सेप्शनल केसेस है, लेकिन इनका मेन फीचर्स क्या है कि ये ज़्यादा ब्राइटली कलर्ड के नहीं होते या ज़्यादा चमकीले नहीं होते। वहीं पर अगर हम बात करें Poisonous snake की, यानी जो जहरीले सांप होते हैं, जनरली ब्राइटली कलर्ड के होते हैं, यानी चमकीले होते हैं, रंग बिरंगे होते हैं। तो इनका भी यही पॉइंट है कलर्ड में। नंबर सेकंड पॉइंट आता है शेप ऑफ हेड, यानी अगर आप इनके शेप हेड का अगर आप शेप देखें, आकार देखें, तो इसमें जनरली आपको जो Nonpoisonous snake है उसका नैरो और इलोंगेटेड हेड होता है, जबकि अगर हम Poisonous snake की बात करें तो इनका हेड जो होता है वो ट्राई होता है, जैसे फॉर एग्जांपल वाइपर्स स्नेक। और पोस्टीरियर पोर्शन यानी पीछे वाला जो भाग होता है थोड़ा चौड़ा होता है, वाइड होता है, आगे वाला भाग पतला होता है। ऐसा आपने ऑब्जर्व किया होगा जो जहरीले सांप होते हैं। आप सिंपली अगर आप रसल वाइपर को देखें या पिट वाइपर को देखें या सॉ स्केल्ड वाइपर को देखें, आप कोबरा को देख लीजिए, इनमें आगे वाला जो भाग होगा थोड़ा पतला और पीछे वाला भाग थोड़ा चौड़ा होता है। उसके बाद नंबर थर्ड पॉइंट आता है नेक। नेक यानी गर्दन। यहाँ पर अगर Nonpoisonous snake की बात की जा रही है तो यहाँ पर no constriction in the neck, इनकी गर्दन में किसी तरह का कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं होता जिससे कि ये पता लग सके कि हाँ गर्दन ये है, यानी माउथ वाला रीजन ये है, गर्दन ये है और पीछे वाला भाग ये है, मतलब इनसे पता नहीं किया जा सकता। बट अगर आप देखें Poisonous snake के बारे में तो नेक ऑलवेज कॉन्स्ट्रिक्टेड होता है, यानी एक कॉन्स्ट्रिक्शन होता है जिससे हमें पता लग जाता है कि हाँ ये गर्दन वाला भाग है, ये पीछे वाला भाग जो है वो एब्डोमिनल वाला पार्ट है।
नंबर फोर पॉइंट आता है हुड। जैसे आपने देखा होगा नाग ऐसे बन जाता है, ऐसे इस तरह से, ठीक है। तो मतलब कि अगर आप देखें नॉन Poisonous snake में तो इस तरह का जो हुड होता है वो एब्सेंट रहता है, जबकि आप Poisonous snake यानी जहरीले सांपों की बात करें तो present in the majority cases, ज़्यादातर केसेस में आपको हुड दिखाई देगा। कोबरा में ये हाईली डेवलप होता है, कोबरा तुरंत इस तरह से बन जाते हैं और एकदम से ऐसे करना स्टार्ट कर देंगे, अटैक कर देंगे। हाईली डेवलप होते हैं कोबरा में। और एब्सेंट इन, यहाँ पर मैंने कहा एक्सेप्शनल केसेस भी आपको लिखना है, एब्सेंट इन कोरल स्नेक, जैसे कोरल स्नेक हो गया या क्रेट्स हो गया या रसल वाइपर हो गया, इनमें एब्सेंट होता है हुड, ठीक है। नंबर फाइव है टेल। अगर हम पूंछ की बात करें तो नॉन Poisonous snake के अंदर टेल ट्रैपिड होता है, लॉन्ग, लेकिन एक्सेप्शनल अगर छोड़ दिया जाए, जैसे जो बिल बनाकर रहने वाले सांप हैं, ब्रोमिंग स्नेक्स जो होते हैं उन्हें छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी जितने भी नॉन Poisonous snake हैं उनका टेल ट्रैपिड होता है, लॉन्ग होता है, सिलिंड्रिकल। अगर हम बात करें वहीं पर नंबर फाइव पर Poisonous snake की, तो टेल is abruptly यानी कि एकाएक अचानक ट्रैपिड होता है, ठीक है, tapered. And but is sea snake, यानी आप समुद्र में रहने वाले जो मैराइन वाटर के अंदर रहने वाले जो स्नेक होते हैं उनके टेल जो होते हैं वो फ्लैट होते हैं, ठीक है, एकदम से फ्लैटेंड होते हैं। और इन लैंड स्नेक जो धरती पर रहने वाले होते हैं, है तो वो जहरीले धरती पर रहने वाले, उनका सिलिंड्रिकल होता है। जैसे कि हमने डायग्राम में ऑलरेडी देख ही लिया है टेल के रेस्पेक्ट में किस तरह का टेल होता है, तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ मेन मेन जो पॉइंट्स है वही आपको नोट करना होगा। नंबर सिक्स है हेड स्केल्स, यानी सर के ऊपर पाए जाने वाले जो हेड है उन पर स्केल्स जो हैं उनकी बात की जा रही है, उनके रेस्पेक्ट में बात की जा रही है। तो scales on the top of the head are large. अगर हम नॉन Poisonous snake की बात करें तो हेड के ऊपर जो स्केल्स होते हैं वो लार्ज होते हैं। बट इन सैंड बोआज, जैसे कि सैंड बोआ का एग्जाम्पल ले लें, in the scales are small, उनके ऊपर जो स्केल्स होते हैं वो स्मॉल होते हैं। समझ में आया? एक बार फिर से रिपीट कर दें कि भाई जो हेड के ऊपर जो स्केल्स होते हैं नॉन Poisonous snake के अंदर लार्ज होते हैं, लेकिन सैंड बोआ जो कि नॉन Poisonous snake है लेकिन उसमें जो है स्केल्स बड़ा होता है, ये उसका एक्सेप्शनल केसेस लिखा गया है। तो नंबर सिक्स पर अगर हम Poisonous snake की बात करें तो इनके हेड स्केल्स जो होते हैं वो top of the head are usually small, छोटे छोटे होते हैं, जैसा कि हमने डायग्राम में ऑलरेडी देख ही लिया था। नंबर सिक्स, सॉरी नंबर सेवन, यहाँ पर आप हेडिंग डालेंगे नंबर सेवन डोर्सल स्केल्स। ये तो हमने देखा हेड स्केल्स, ये हम बात करेंगे डोर्सल स्केल्स, इसके बाद हम वेंट्रल स्केल भी डिस्कस करेंगे। फिलहाल सबसे पहले नंबर सेवन पॉइंट पर है डोर्सल स्केल्स। तो नॉन Poisonous snake के अंदर scales on the dorsal surface are longer but spinal vertebral scales are not longer and hexagonal होता है वो, ठीक है। रिपीट किया जाए, scales on the dorsal surface, so dorsal surface के ऊपर जो स्केल्स होते हैं वो लॉन्गर होते हैं, बट स्पाइनल वर्टिब्रल स्केल्स जो होते हैं वो हेक्सागोनल होते हैं, ध्यान रखना है।
Poisonous snake के अंदर बात की जाए तो डोर्सल सरफेस पर जो स्केल्स पाए जाते हैं वो स्मॉल होते हैं, बट स्पाइनल वर्टिब्रल स्केल्स जो होते हैं आर लार्जर, वो बड़े होते हैं एंड हेक्सागोनल होते हैं क्रेत के अंदर, ठीक है। जैसे कि हमने लास्ट में आपको एक डायग्राम दिखाया था मैंने कि एक क्रेट्स के अंदर हेक्सागोनल मिड, मिड में आपको दिखाया था ना, जस्ट वही इसी की बात की जा रही है। तो ये सेवन पॉइंट है जिसे आप लिखेंगे अभी, अभी और भी मैं पॉइंट लिखने वाला हूं। सबसे पहले आप इसको फटाफट नोट कीजिए। नोट कीजिए दोस्तों number eight point ventral scales. दोस्तों अगर Nonpoisonous snake की बात करें तो ventral scales are either across the belly completely और नॉट, मतलब ये पूरे बेली को क्रॉस कर भी सकता है और नहीं भी। लेकिन अगर आप Poisonous snake यानी जहरीले सांपों में देखें तो usually completely across the belly, लेकिन एक यहाँ पर एक्सेप्शनल केसेस है सी स्नेक यानी समुद्री सांप, जिसमें वेंट्रल स्केल्स जो होता है are not completely across the body. Number nine point होता है लॉरियल पिट, ठीक है। वेंट्रल स्केल तो समझ में आ गया ना, जो हमने डायग्राम में देखा था, किसी में कंप्लीट था किसी में इनकम्प्लीट था, तो उसके बेस पर हमने वहां पर फिर दोबारा से फर्दर हमने हेड को देखा था। तो I think आपको ये तो समझ में आ गया होगा। नंबर नाइन पॉइंट आता है लॉरियल पिट। अगर Nonpoisonous snake की बात करें तो इनमें लॉरियल पिट जो होता है वो एब्सेंट होता है। Poisonous snake यानी जहरीले सांपों में लॉरियल पिट प्रेजेंट रहता है और ये वेरिएबल शेप में होता है। ध्यान रखना, ये जो आप देख रहे हैं number nine point loreal pit, तो इसके नंबर नाइन पॉइंट के रेस्पेक्ट में ही लेना, ये ऊपर नीचे हो सकता है लेकिन नंबर ऊपर नीचे नहीं है, ठीक है। नंबर टेन पॉइंट आता है मेंटल शील्ड। अगर आप Nonpoisonous snake के मेंटल शील्ड को देखें तो वो स्मॉल रहता है, जबकि आप Poisonous snake में देखें तो हमने डायग्राम में भी देखा था जो फोर्थ, जो फोर्थ स्केल्स था वो लार्ज था, ठीक है। शील्ड यानी स्केल्स ही, यहाँ पर ये जो शील्ड लिखा हुआ है वो, वो स्केल्स की ही बात कर रहा है, यानी मेंटल जो स्केल्स था Nonpoisonous snake के अंदर वो स्मॉल होता है और Poisonous snake यानी जहरीले सांपों में जो फोर्थ जो शील्ड होता है या स्केल होता है वो लार्ज होता है, यानी बड़ा होता है। नंबर ट्वेल्व पर आता है टीथ। अच्छा, शील्ड का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ की रक्षा करना। जैसे आपने देखा होगा बाहुबली में एक छतरी के जैसा हाथ में ऐसे लेकर रखते हैं, वो शील्ड का ही तो काम करता है, ठीक है, प्रोटेक्शन का ही तो काम करता है, बचाता है। जस्ट इसी तरह से स्केल्स भी रेप्टाइल्स को बचाते हैं, हर चीज़ से सुरक्षा रखते हैं। तो शील्ड और स्केल्स इसी एक ही होते हैं, ठीक है, इसमें आप कंफ्यूज मत होना। नंबर इलेवन पर बात आ रही है काउडल स्केल्स। अगर आप Nonpoisonous snake में देखें तो इसमें यूनिफॉर्म यानी एक जैसे और सॉलिड होते हैं काउडल स्केल्स, और वहीं पर अगर आप Poisonous snake में देखें तो नंबर इलेवन पॉइंट मोस्टली अनडिवाइडेड होते हैं, एक्सेप्ट कुछ एक्सेप्शनल केस है जैसे for example coral and cobra snake में, उसमें डिवाइड नहीं होते। नंबर ट्वेल्व पॉइंट आता है टीथ। Nonpoisonous snake के अगर आप दांतों को देखें, टीथ को देखें तो ये यूनिफॉर्म होते हैं और सॉलिड होते हैं, यानी सभी के सभी होमोडोंट होंगे, एक जैसे होंगे और सॉलिड होंगे, मजबूत होंगे। लेकिन अगर आप Poisonous snake के अंदर देखें तो मोस्टली तो सॉलिड ही होते हैं और ये भी यूनिफॉर्म होते हैं, यानी एक जैसे होते हैं, लेकिन एक्सेप्शनल केस है मैक्सिलरी टीथ। दोस्तों ये जो हमारा ऊपरी वाला जो जबड़ा होता है इसको हम बोलते हैं मैक्सिलरी, ठीक है, और इसमें जो दांत होता है उसी को कहेंगे मैक्सिलरी टीथ, और नीचे वाला जो जबड़ा होता है उसका नाम है मैंडिबल। हमारे शरीर की, मैं ह्यूमन की बात कर रहा हूँ, हमारे शरीर की जो सबसे मजबूत हड्डी होती है वो हमारी मैंडिबल बोन ही है, जिसे आप हिला डुला सकते हैं।
खोपड़ी में सिर्फ यही एक हड्डी है जिसे आप ऊपर नीचे हिला डुला सकते हैं, वरना कोई ऐसी हड्डी नहीं है जिसे आप हिला सकें, चाहे कोशिश भी कर लो। हम बात कर रहे थे यहाँ पर टीथ के बारे में। तो Nonpoisonous snake में जो टीथ होता है वो यूनिफॉर्म होमोडोंट होता है, सॉलिड होता है, और Poisonous snake के अंदर सॉलिड तो होता है और यूनिफॉर्म यानी एक जैसा भी होता है। एक्सेप्शनल केस है मैक्सिलरी टीथ, जिसमें दो लार्ज एकदम टीथ दिखाई देंगे जिन्हें हम कहा जाता है फैंग्स। तो फैंग्स क्या है? टीथ का ही एक रूपांतरण है, एक मॉडिफिकेशन है। नंबर ट्वेल्व पॉइंट आता है muscular system, sorry number third thirteen आता है पॉइजन ग्लैंड। अगर आप Nonpoisonous snake के अंदर देखें तो पॉइजन ग्लैंड जो होता है वो एब्सेंट होता है, इसीलिए तो ये Nonpoisonous है। वहीं पर अगर आप देखें Poisonous snake के अंदर तो इसमें पॉइजन ग्लैंड प्रेजेंट रहता है और जोड़े में प्रेजेंट रहता है, पेयर्ड में, और कहाँ पर? अपर जोज, ऊपरी वाले जबड़े में प्रेजेंट रहता है। ठीक है, एक चीज़ और नोट करना, सांप का जो निचले वाला जबड़ा है वो जैसे जो प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, नेचुरल डिजास्टर्स, दोस्तों इनको बहुत आसानी से पता लगा लेता है। भूकंप की तीव्रता को बहुत तेज़ी से, बहुत जल्दी और बहुत पहले ही पता लगा लेता है, तो मतलब काफ़ी सेंसिटिव होता है। ठीक है, और अब हम बात करते हैं मस्कुलर सिस्टम की। तो Nonpoisonous snake के मस्कुलर सिस्टम जो होता है वो वेल डेवलप होता है और स्ट्रॉन्ग होता है, जबकि आप Poisonous snake में देखें तो ये लेस डेवलप होता है इनका मस्कुलर सिस्टम। अगर हम बात करें Nonpoisonous snake यानी बिना जहरीले सांपों की, तो इनका जो लंग्स होता है, लंग्स जो होता है वो बोथ लंग्स आर प्रेजेंट, इनमें दोनों लंग्स प्रेजेंट रहते हैं, जबकि आप Poisonous snake में देखें तो इसमें जो दोनों लंग्स हैं वो नहीं प्रेजेंट रहते। इसमें क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से सुनना। एक लंग्स तो पूरी तरीके से सही रहेगा, दूसरा लंग्स जो होता है या तो वो एब्सेंट रहेगा या वो रिड्यूस रहता है, यानी पूरी तरीके से डेवलप नहीं होता। ठीक है, तो ये हमने देखा Nonpoisonous और Poisonous snake में डिफरेंस। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बाइटिंग मैकेनिज्म, बाइटिंग अपरेटस, जो वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कई बार इन दोनों टॉपिक्स को एक साथ पूछा जाता है, तो डोंट वरी दोस्तों। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।